हेलो दोस्तों, DRDO defence research development organisation centre of airborne का एक यूनिटी है डीआरडीओ का, वहाँ से एक रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है। और यहाँ पे ये जो वैकेंसी है जेआरएफ ट्रेनिंग के लिए, जूनियर रिसर्च फेलो ट्रेनिंग के लिए रिक्रूटमेंट है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ही आप इस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हो। वीडियो को एंड तक देखिए, पूरा जानकारी मिलेगा। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक तो करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मैं आप लोग को स्क्रीन पे लेके चलूँगा, वहाँ पे सारे डिटेल समझा दूंगा कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है। तो दोस्तों स्क्रीन पे देख सकते हो, government of India, ministry of defence, defence research development organisation, centre of airborne system. ये एक यूनिटी है दोस्तों डीआरडीओ का, सेंटर ऑफ एयरबोर्न सिस्टम। चलिए, जो वैकेंसी आ रहा है जूनियर रिसर्च फेलो जेआरएफ के लिए, टोटल वैकेंसी है 20 नंबर ऑफ वैकेंसी रखा गया है। और यहाँ पे कौन सा ब्रांच के लिए कितना वैकेंसी है, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग के लिए 2 वैकेंसी है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए 5 वैकेंसी है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए 9 वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए 1 वैकेंसी है, मैकेनिकल के लिए 3 वैकेंसी है। कुल मिला के 20 वैकेंसी ब्रांच वाइज यहाँ पे वैकेंसी दिया गया है। और यहाँ पे बोलना चाहूँगा मैकेनिकल इंजीनियरिंग वैकेंसी के लिए कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकते हैं। Mechanical engineering, mechanical and automobile engineering, mechanical and production engineering, ये सारे ब्रांच जितना भी है आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई कर सकते हो। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए electrical engineering, electrical power system engineering, electrical and electronics engineering, electrical and renewable energy engineering, ये सारे जितना भी ब्रांच है आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पे जितना भी ब्रांच दिया गया है आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। फिर कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के लिए ये जितना भी ब्रांच है आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। मैं डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो दोस्तों। और ये जो जेआरएफ है इसके लिए आपको स्टाइपेंड जो मिलने वाला है वो 31,000 आप लोग को मिलेगा पर मंथ, और उसके साथ एचआरए हाउस रेंट अलाउंसेस भी मिलने वाला है। और इसके लिए जो qualification B BTech with valid GATE score होना चाहिए। आपके पास अगर गेट स्कोर है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और उसके छोड़ के अगर बी बीटेक के साथ आपके पास एम ई एम टेक है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। ओनली गेट 2020 एंड 2021 एक्सेप्टेबल है। 2020 एंड 21 का गेट स्कोर वैलिड है इसको अप्लाई करने के लिए। एज लिमिट की बात करें तो 28 ईयर तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो।
फिर उसके बाद एज रिलैक्सेशन लेना चाहते हो तो आप लोग को एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस के बात करें, शॉर्टलिस्टिंग किया जाएगा आपको गेट स्कोर वाइज, उसके बाद आप लोगों को ऑनलाइन इंटरव्यू लिया जाएगा। ऑनलाइन इंटरव्यू होगा और शॉर्टलिस्टिंग पहले गेट स्कोर वाइज आप लोगों के लिया जाएगा। और आपको कैसे अप्लाई करना है, आप लोगों को एक एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो ये है एप्लीकेशन फॉर्म। इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करना होगा, डाउनलोड करके फिल करना होगा। फिल करके यहाँ पे एक मेल आईडी दिया गया है, इस मेल एड्रेस को आपको भेजना होगा विद इन 21 डेज। 21 दिन के अंदर आपको वो मेल को आपकी डॉक्यूमेंट के साथ ये जो फॉर्मेट दिया गया है उस फॉर्मेट को सेंड कर देना होगा। और विद इन 10 एमबी के अंदर आपके पीडीएफ होना चाहिए, पीडीएफ को सेंड कर दीजिए जल्द से जल्द। आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे सारे आइदर आप पेन पेपर में लिख के लीजिए, नहीं तो आप अगर टाइपिंग कर सकते हो तो टाइपिंग करके यहाँ पे फिल करके आपको एड्रेस दिया गया है, मेल एड्रेस, इस मेल एड्रेस में भेज दीजिए जितना जल्दी हो सके। तो इसके रिगार्डिंग और कोई भी डाउट होगा तो कमेंट जरूर करना। और दोस्तों ऐसा ही जॉब अपडेट चाहती हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय हिंद।